नमस्कार दोस्तों, pious astro में आपका स्वागत है। मच्छमणि या मकरध्वज मणि क्या है, इस वीडियो में हम यही बताने जा रहे हैं। किन लोगों को इसे पहनना चाहिए, इसके फायदे और नुकसान दोनों के बारे में बात करेंगे और मैं अपने कुछ अनुभव भी इससे जुड़े हुए आपके साथ शेयर करूंगा। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपको बहुत सारी जानकारी प्राप्त होंगी। हम योगेश उपाध्याय जी का धन्यवाद करना चाहेंगे जिन्होंने इस वीडियो को बनाने के लिए प्रेरित किया। दोस्तों, मच्छमणि जिसे मकरध्वज मणि भी कहते हैं, यह राहु का एक रत्न है। आप इसे रत्न नहीं कह सकते, बल्कि ये कहें कि ये मणि राहु से संबंधित है। राहु से मिलने वाले किसी भी तरह के नकारात्मक परिणाम को ये दूर करता है। भूत प्रेत बाधा हो गई, धन की दिक्कत है, मान सम्मान प्रतिष्ठा कम हो रही है, आपके अंदर आकर्षण की कमी है, विवाह शीघ्र करना है या प्रेम संबंधों को मजबूत बनाना है, तो ऐसी स्थिति में कई लोग मच्छमणि पहनने के लिए बताते हैं। कुछ विद्वानों का मत है कि इसको पहनने से शनि के बुरे प्रभाव से भी बचा जा सकता है। दोस्तों, इस मणि से जुड़े हुए मैं आपको अपने एक्सपीरियंस को शेयर करता हूं। लगभग 50 से ज्यादा लोगों को इसके बारे में सलाह दी और उन्होंने पहनी है, जिसमें से 20 से 25 लोगों को इसका फायदा हुआ, 4 लोगों को नुकसान हुआ। वो 4 लोग मेरे पास लिखित हैं और बाकी के लोगों को कुछ नहीं पता चला कि उन्होंने पहना है नहीं पहना है। इससे हम एक निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि लगभग 50% लोगों को इससे लाभ होता है और 10% लोगों को हानि होगी और तकरीबन 40% लोगों को पता नहीं चलेगा। ऐसा क्यों होता है, इस पर भी हम आगे वीडियो में चर्चा करेंगे। मच्छमणि से एक पौराणिक कथा जुड़ी हुई है। रामायण में हनुमान जी के एक पुत्र थे जिनका नाम था मकरध्वज। इसका वर्णन बहुत बार आता है। मकरध्वज के बारे में कहा जाता है कि उसका जन्म राहु काल में हुआ था और वह एक मछली के गर्भ से पैदा हुआ था। मकरध्वज की मां ने यह मणि जो उसके मस्तिष्क पर थी उसे निकालकर मकरध्वज को दिया था। यह पूरी घटना कुछ इस तरह से है, जब हनुमान जी ने लंका को जला दिया और बाहर आए तो समुद्र के ऊपर जब वह उड़ रहे थे तो उनके शरीर का तापमान बहुत ज्यादा हो गया था, जिसकी वजह से पसीने की एक बूंद समुद्र में जा गिरी और उस पसीने की बूंद को समुद्र में तैर रही एक मछली ने ग्रहण कर लिया। इससे वह गर्भवती हो गई और हनुमान जी के पुत्र मकरध्वज को जन्म दिया। उस मछली को अहिरावण पाताल लोक ले गया और वहां जाकर जब उसने मछली का पेट चीरा तो उसमें से मकरध्वज निकल कर आया और उसके साथ वह मणि भी थी। इस प्रतापी बालक को देखकर अहिरावण ने उसे पाताल का द्वारपाल नियुक्त कर दिया। कुछ समय बाद अहिरावण ने भगवान राम और लक्ष्मण जी का अपहरण कर लिया, जिसको छुड़ाने के लिए पीछे से हनुमान जी पाताल लोक पहुंचे। वहां पर उनका युद्ध मकरध्वज से हुआ, जिसे हनुमान जी ने हरा दिया। इस प्रतापी बालक को देखकर हनुमान जी ने उससे पूछा तो मकरध्वज ने उसे बताया कि वह हनुमान का पुत्र है। इस तरह से हनुमान जी ने उसे अपने गले लगा लिया। उसके बाद हनुमान जी ने अहिरावण का वध कर राम जी तथा लक्ष्मण जी को मुक्त कराया। कहा जाता है कि उस समय भगवान राम ने मकर ध्वज को आशीर्वाद दिया और उसे पाताल का राजा बना दिया तथा कहा कि जिसके पास भी यह मछली के सिर से निकलने वाली मणि होगी उसका जीवन खुशहाल रहेगा तथा राहु ग्रह उसे ग्रसित नहीं करेगा। यह मिलता कहाँ है, अब ये सवाल भी आता है। समुद्र के तट पर बहुत सारी मछलियां पाई जाती हैं जिनके पेट से यह मणि निकाली जाती है। इसी से मिलता जुलता एक और पत्थर होता है जिसे शुक्रमणि के नाम से जाना जाता है। शुक्रमणि राहु के प्रभाव को तो कम करता ही करता है, साथ में वह शुक्र के प्रभाव को भी बढ़ाता है। दोनों के बीच में एक छोटा सा अंतर होता है जिसे आम लोग आसानी से नहीं पहचान पाते, परंतु जिन्हें जानकारी होती है वह इसे आसानी से पहचान लेते हैं। दोस्तों, हमने शुक्रमणि के ऊपर एक वीडियो बनाई है, आप चाहें तो वह जाकर देख सकते हैं। यह मच्छमणि बड़े परिश्रम से प्राप्त होती है, इसलिए कई लोग इसे दुर्लभ भी कहते हैं। पुराने समय से ये अवधारणा है कि जिन लोगों के पास मच्छमणि होती है उन्हें किसी भी तरह का काला जादू नहीं लगता है, उनका स्वास्थ्य अच्छा रहता है। कुछ लोग इसे भगवान विष्णु के मत्स्य अवतार से भी जोड़ते हैं, परंतु जो मत्स्य अवतार से जोड़ी जाती है वह शुक्रमणि है। आप इन दोनों के बीच में कंफ्यूज मत होइएगा। मच्छमणि देखने में मछली की आंख की तरह लगती है। यह हल्के भूरे रंग की होती है। कुछ मच्छमणियां सफेद भी होती हैं और शुक्रमणि पूरी तरह से सफेद होती है। मच्छमणि को सौभाग्य, व्यापार में वृद्धि, सामाजिक प्रतिष्ठा, आकर्षण, अंतर्ज्ञान, यौन शक्ति वृद्धि के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। ज्योतिषीय दृष्टि से यदि हम देखें तो जिस पर राहु की महादशा हो या राहु ग्रह की पीड़ा शांत करनी हो तो मच्छमणि धारण किया जा सकता है। कुंडली में राहु गोचर कर रहा हो और पीड़ित हो तो भी आप इसे धारण कर सकते हैं। व्यक्ति को मतिभ्रम होता हो, वह लोगों के साथ छल कपट करता हो, उसे झूठ बोलने की आदत हो गई हो, चोरी करने की आदत हो गई हो और, और बासी भोजन खाने की आदत हो गई हो, नकारात्मकता उसके अंदर जगह कर चुकी हो, टोना टोटके से पीड़ित हो, लोगों पर भी टोना टोटका करवाता हो, ऐसे व्यक्ति को मच्छमणि पहननी चाहिए। इससे उसकी बुद्धि शुद्ध होती है। किडनी के रोग हो, पेट संबंधित रोग हो, निराशा रहती हो, भ्रम रहता हो, कुंडली में कालसर्प दोष हो, केंद्रुम दोष हो, ग्रहण दोष हो, गुरु चांडाल दोष हो, ऐसी स्थिति में मच्छमणि पहनने की सलाह दी जाती है। जो व्यक्ति राजनीति में सक्रिय रहना चाहते हैं उन्हें मच्छमणि जरूर धारण करनी चाहिए, क्योंकि राहु राजनीति का कारक है। वास्तु दोष में भी ये बहुत काम आती है। यदि घर में किसी तरह का वास्तु दोष आपको लगता है या बोलते हैं कि आपके घर का दक्षिण पश्चिम का कोना खराब है या घर में स्थिरता नहीं रहती, पैसा आता तो है लेकिन टिकता नहीं है, तो ऐसी स्थिति में आप तीन मच्छमणि लेकर उसे किसी ब्राउन यानी भूरे रंग के कपड़े में लपेटकर दक्षिण पश्चिम में घर में किसी भी ऐसी अलमारी में रख दें जहां किसी की दृष्टि ना पड़ती हो, यानी उसे बार बार कोई खोलकर देखे ना। इससे घर में धन रुकने लगेगा। आपके घर पे हमेशा कोई ना कोई नजर लगा देता है, घर के आगे कोई ना कोई सामान फेंक देता है, जैसे नींबू, मिर्ची या फिर कुछ ऐसे किसी को मारकर डाल देता है। ऐसी स्थिति में और आपको यह भी लगता है कि आपके ऊपर कोई टोना टोटका कराता है, तो आपको तीन मच्छमणि दरवाजे के ऊपर चिपका देनी है, जहां पर सामान्यतः किसी की दृष्टि नहीं पड़ती। घर में आपको ऐसा लगता है जैसे किसी की छाया है। छोटे बच्चे डर जाते हैं क्योंकि छोटे बच्चे इस विषय को लेकर थोड़े सेंसिटिव होते हैं और उन्हें आसानी से पता लग जाता है। तो ऐसी स्थिति में आपको इसे दक्षिण पश्चिम के कोने में एक कांच के बर्तन में दो मच्छमणि डाल देनी है और उसमें पानी भरकर उसके अंदर थोड़ा सा नमक डालकर रख देना है। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में नकारात्मक शक्तियां आपके घर से भाग जाएंगी। यह मच्छमणि किन लोगों को धारण नहीं करनी चाहिए? यदि आप वैष्णव हैं और भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, आपके घर में लहसुन प्याज वगैरह इत्यादि नहीं खाया जाता, तो फिर ऐसी स्थिति में आप मच्छमणि धारण न करें। इसके मुकाबले आप गोमती चक्र धारण करें यदि आपको राहु की कोई प्रॉब्लम है तो। हमने गोमती चक्र पर भी एक वीडियो बनाई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कुछ प्रतिशत मामलों में यह हो सकता है कि आपको मच्छमणि पहनने पर नुकसान हो, तो आप ऐसी स्थिति में मच्छमणि उतार दीजिएगा। एक और अनुभव है जो आपके साथ मैं साझा करना चाहूंगा। दरअसल मैंने आपको शुरू में बताया था कि मैंने कुछ लोगों को मच्छमणि दी थी जिसमें से चार लोगों को नुकसान हुआ। उन चार लोगों में से तीन लोग ऐसे थे जो सट्टेबाजी करते थे। तो अनुभव में यही आया कि यदि आप सट्टेबाजी करते हैं तो मच्छमणि धारण न करें, उसकी जगह पर आप गोमेद धारण करें। इसे धारण करने का तरीका क्या है? सर्वप्रथम एक कटोरी में थोड़ा गंगा जल ले लें और उस कटोरी में मच्छमणि को डाल दें। अब आप उसके सामने बैठकर 108 बार ओम राम राहवे नमः का जाप करें। उसके बाद आप इसको निकालकर या तो बीच वाली उंगली में धारण कर लें या फिर इसका लॉकेट डाल के। आप चाहें तो इसे धूप बत्ती इत्यादि दिखा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, हम इसी तरह काम की जानकारी लाते रहेंगे।